एक जंगल के बाहर एक बड़ा पुराना महल था। महल के अंदर एक जादूगरनी रहा करती थी। जादूगरनी बूढ़ी और बहुत शैतान थी। उसके पास एक चील रहता था, जिसका वो पांव बांध कर रखती थी। एक दिन वो चील उड़ता हुआ जंगल में आ गया और जंगल में बाकी पंछियों को उड़ता देख बहुत खुश हुआ।
इन सब की ज़िंदगी कितनी अच्छी है, जो ये अपनी मर्ज़ी से कहीं भी उड़ सकते हैं और कितने खुश भी हैं।
ये देखकर चील की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो जोर जोर से रोने लगता है। चील के गिरते हुए आंसू नीचे जंगल में सो रही नागिन लतिका पे गिरते हैं। लतिका चौंक कर उठती है।
अरे, ये पानी कहाँ से गिर रहा है? पूरी नींद खराब कर दी।
लतिका ऊपर देखती है, उसे आसमान में एक चील उड़ता दिखाई देता है जो रो रहा था।
अरे, ये चील तो बहुत रो रहा है। पर ये रो क्यों रहा है? शायद ये भूखा होगा इसलिए।
पर चील और सांप की तो हमेशा की दुश्मनी है, कहीं इसने मेरा ही नाश्ता कर लिया तो? लतिका अनदेखा कर चली जाती है और चील भी वापस महल में चला जाता है। जैसे ही चील महल की दीवार पर बैठता है, जादूगरनी उसे उसके पांव में बांध धागे से खींच लेती है और थोड़ा सा धागा तोड़कर पिंजरे में कैद कर देती है। बेचारा चील रुआसा होकर फिर से अगली सुबह का इंतजार करता है। अगले दिन भी चील आसमान में उड़ने लगता है और बाकी पक्षियों को और जानवरों को खेलता देख फिर से रोने लगता है। इस बार भी आंसू फिर से लतिका के ऊपर आकर गिरता है और उस दिन चील की रोने की आवाज भी बहुत तेज आ रही थी। ये देख लतिका बहुत परेशान हो जाती है।
आखिर ये चील इतना क्यों रोता है? कोई तो बड़ी बात होगी, मुझे इससे पूछना चाहिए।
लतिका चील के नीचे खड़ी होकर आवाज लगाती है। लतिका नागिन वस्त्रों में रहती है।
अरे चील, मैं तुम्हें इतने समय से देख रही हूँ, तुम बस एक जगह रुककर रोते क्यों हो? क्या तकलीफ है तुम्हें?
तुम कौन हो और मुझ चील का दर्द क्यों पूछ रही हो?
मैं नागिन हूँ, मेरा नाम लतिका है।
और नागिन रूप में आ जाती है।
क्या एक नागिन एक नागिन होकर तुम एक चील से बात क्यों कर रही हो? तुम्हें डर नहीं लगता?
डर? कैसा डर?
अगर मैं तुम पर आक्रमण कर तुम्हें मार डालूं तो?
<laughs> नहीं चील, मैं इतना तो तुम्हें देखकर समझ गई हूँ, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे।
वैसे मेरा नाम समर है।
समर, इतना अच्छा नाम और एक चील का।
दरअसल मेरे नाम के साथ मेरे बहुत से राज जुड़े हुए हैं।
दोनों एक दूसरे से बात कर रहे थे कि तभी शाम हो जाती है और
लतिका, मुझे जाना होगा।
पर तुम कुछ बता रहे थे।
मुझे जाना है वरना वो मुझे मार डालेगी।
वो वो कौन?
और लतिका के सामने ही समर महल की ओर वापस चला जाता है, जैसे उसे कोई खींच रहा हो। अगले दिन लतिका उस चील का इंतजार करती है।
आज मैं उस समर से सारी बात पूछूँगी कि आखिर वो इतना परेशान क्यों है।
रोज की तरह समर महल से बाहर उड़ता हुआ बाहर जंगल में आकर बाकी पक्षियों को दूर तक उड़ता देखता है और अपने पाँव में बंधी उस रस्सी को देखता है और फिर से जोर जोर से रोने लगता है। रोज की तरह लतिका उसकी आवाज सुनकर उसके पास जाती है और आसमान में देखकर उसे नीचे आने को कहती है।
समर, तुम यहाँ पेड़ पर आकर बैठ जाओ, हम दोनों आराम से बात करते हैं।
नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ। मैं बहुत मजबूर हूँ।
मजबूर? कैसा मजबूर? क्या हुआ मुझे बताओ, अब तो हम अच्छे दोस्त बन गए हैं।
समर लतिका को अपने पाँव पर बंधी रस्सी दिखाता है।
ये क्या है तुम्हारे पाँव पर? ये रस्सी कैसी? तुम नीचे आओ, मैं इसे खोल देती हूँ।
नहीं, ये कोई ऐसी वैसी रस्सी नहीं है। अगर ये मेरे पाँव से खुल गई तो वो मुझे मार डालेगी।
कौन तुम्हें मार डालेगी समर?
लतिका, मुझे एक जादूगरनी ने अपने महल में कैद कर रखा है।
कैद? पर वो क्यों?
ये जो मेरे पाँव में तुम रस्सी देख रही हो, ये कोई साधारण रस्सी नहीं है। ये रस्सी मेरे जीवन और मौत की रस्सी है।
लतिका आश्चर्य से सब सुन रही थी।
जादूगरनी की इस रस्सी की लंबाई जिस दिन खत्म हो जाएगी, वो मुझे मार डालेगी। तुम्हें पता है लतिका, मैं रोता क्यों हूँ? आसपास उड़ते इन पक्षियों को देखकर रोता हूँ कि ये जंगल के उस पार भी उड़ सकते हैं, पर मैं तो सिर्फ जितनी लंबी ये रस्सी है उतना ही दूर उड़ सकता हूँ।
और फिर रोने लगता है।
समर, तुम रोना बंद करो और मुझे पूरी बात बताओ।
मैं रोज महल से बाहर आता हूँ और जब महल में वापस जाता हूँ तो जादूगरनी मेरे पाँव पर बंधी इस रस्सी में से मेरे पंख जितनी रस्सी काट कर छोटी कर देती है,
पर वो ऐसा क्यों करती है?
ताकि वो मुझे तड़पा सके और मैं उसे जवान कर सकूं। जिस दिन रस्सी की लंबाई सिर्फ मेरे एक पंख जितनी बचेगी, उस दिन वो मुझे मारकर मेरा खून पी जाएगी।
समर, मैं एक नागिन हूँ, मैं जादू से तुम्हारी रस्सी खोल सकती हूँ, फिर तुम उड़कर कहीं दूर चले जाना।
इतना आसान नहीं है लतिका, मैं कोई मामूली चील नहीं हूँ।
लतिका सारी बातें ध्यान से सुन रही थी, आंखें बड़ी करते हुए।
मेरा नाम समर है। मेरे बाबा पड़ोस के राज्य के राजा हैं और मैं उनका छोटा बेटा हूँ। मेरी सुंदरता और कुशलता के चर्चे हर राज्य और हर गांव में होते थे और धीरे धीरे मेरे लिए शादी के ढेर सारे प्रस्ताव आने लगे।
क्या तुम इंसान हो? तो फिर ये चील रूप में कैसे?
ये बात बहुत साल पहले की है। एक दिन महल में मुझसे शादी करने के लिए एक लड़की आई, जो असल में लड़की नहीं, कोई कुबड़ी सी बुढ़िया थी, जिसने घूंघट किया हुआ था।
सबने उसे देखकर बहुत मजाक बनाया।
बुढ़िया, तू मेरे सुंदर बेटे से शादी करना चाहती है, तेरी इतनी हिम्मत, चली जा यहां से, वरना मैं तेरा सर कलम करवा दूंगा।
घमंडी राजा, तुझे अपने बेटे की सुंदरता का इतना घमंड है ना? मैं शाप देती हूँ कि जिस सुंदरता का इसे घमंड है, मैं वो छीन लूंगी। हाँ।
ये सुनते ही सभी डर जाते हैं और बुढ़िया से माफी मांगते हैं, पर बुढ़िया गुस्से से महल से बाहर चली जाती है। महाराज, कहीं ये हमारे समर को तो कुछ नहीं करेगी?
नहीं, मैं समर को कुछ नहीं होने दूंगा। और एक दिन जब मैं इस जंगल से गुजर रहा था तो मैंने सामने एक लड़की को पेड़ के पास बेहोश पड़े देखा। मुझे उस पर दया आ गई और मैं उसकी मदद करने चला गया।
फिर आगे क्या हुआ?
मैंने उस लड़की को सीधा किया और उसे हिलाकर पूछा, कौन हो तुम? क्या हुआ तुम्हें?
लड़की कुछ होश में आने लगी।
मैंने नदी से पानी लाकर उसके चेहरे पर डाला और वो होश में आ गई। कौन हो तुम और तुम यहाँ कैसे पड़ी हो?
मेरा नाम संगीता है। वो मैं थोड़ी देर पहले यहाँ से गुजर रही थी तो मुझे पेड़ के पास एक बुढ़िया नजर आई।
बुढ़िया? कौन बुढ़िया?
वो बुढ़िया कुबड़ी और बहुत भद्दी सी दिखती थी। उसने मुझे खाने को एक सेब दिया। मैं बहुत भूखी थी तो मैंने सेब लेकर खा लिया और जैसे ही वो सेब खाया तो मुझे चक्कर आने लगी और मैं बेहोश हो गई।
जरूर ये वही पागल बुढ़िया होगी जो मेरे महल में आई थी।
महल? क्या तुम राजकुमार हो?
हाँ, मैं एक राजकुमार हूँ और मुझसे शादी करने का प्रस्ताव लेकर वो पागल बुढ़िया मेरे पास आई थी।
<laughs> बेचारी बुढ़िया, तुम तो कितने सुंदर हो। मैं भी राजकुमारी हूँ। मेरा महल जंगल के बाहर ही है। तुम चाहो तो वहां चलकर आराम कर सकते हो। समर और संगीता एक दूसरे की आंखों में देखते हैं और समर उसके साथ चला जाता है। समर महल में प्रवेश करता है और देखता है कि संगीता का महल समर के महल से भी विशाल था। समर महल को देखता ही रह गया कि तभी संगीता बहुत सुंदर से वस्त्र पहनकर उसके सामने आकर खड़ी हो जाती है।
संगीता, तुम तुम बहुत खूबसूरत हो।
संगीता शर्मा जाती है और समर संगीता के पास जाकर संगीता का हाथ थाम लेता है। तुम भी बहुत अच्छे हो समर।
संगीता, क्या तुम मुझसे विवाह करोगी? मैं तुम्हें मेरे महल ले चलूंगा।
हाँ समर, मैं भी तुमसे विवाह करना चाहती हूँ।
तभी समर की नज़र सामने लगे शीशे पर पड़ती है और वो देखता है कि वो जिस लड़की को गले लगा रहा था, वो असल में वही बुढ़िया है जो उसके महल में आई थी। ये देखते ही समर संगीता को ज़ोर से धक्का देता है।
कौन हो तुम? दूर हटो मुझसे।
तू तो फंस ही गया इस माया के जाल में।
और संगीता बुढ़िया के रूप में आ जाती है और समर देखता है कि पूरा महल खंडर में बदल जाता है और सामने खड़ी बुढ़िया बहुत बड़ी बन जाती है। समर बहुत डर जाता है।
मुझे जाने दो, मुझे माफ़ कर दो।
तुझे क्या लगा था मैं कोई ऐसी ही बुढ़िया हूँ? मैं एक बहुत बड़ी जादूगरनी हूँ और अब तुम्हें पता चलेगा कि मेरा शाप का असर तुम पर कैसे पड़ेगा। <laughs>
समर जादूगरनी के आगे हाथ जोड़ने लगता है और जादूगरनी एक छड़ी घुमाकर उसे चील में बदल देती है और समर चील बनकर इधर-उधर उड़ने लग जाता है
अब से तुम मेरे गुलाम होंगे।
और उसके पाँव में एक रस्सी बाँध देती है।
ये जो रस्सी तुम्हारे पाँव में बंधी है, मैं रोज इसे तुम्हारी पंख जितना काटूँगी और जिस दिन ये पूरी कट जाएगी उस दिन मैं तुमसे विवाह करके तुम्हें मार दूँगी और तुम्हारे खून को पीकर जवान बन जाऊँगी। <laughs>
और तब से मैं यहीं उड़ रहा हूँ। लतिका, वो जादूगरनी रोज मेरी रस्सी काट रही है और एक दिन वो मुझे मार देगी।
लतिका समर की बात सुनकर रोने लग जाती है और चील भी रोता हुआ महल की ओर चला जाता है और लतिका भी वापस चली जाती है। अगले एपिसोड में देखिए कि आखिर चील और लतिका क्या अपनी प्रेम कहानी को अंजाम दे सकेंगे। जानने के लिए देखते रहें अगला पार्ट, जादूगरनी का श्राप और चील नागिन की प्रेम कहानी।